नमस्कार दोस्तों तो कैसे आप लोग तो कल मैंने एक वीडियो बना आया जिसमें मैंने कहा था भीबो एक स्मार्पोन लाने बाला है जिसमें होगा दुनिया का सबसे पहला EXINOS 880 बला प्रोसेसर और यह भी कहा जाए कि ए जो 880 बला प्रोसेसर एदा सब स्नैप्रियागों 765 का एकजक्ट कॉपी होगा तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि यह जोज Exynos 880 यह Snapdragon 765G से कितना बढ़िया है या फिर कितना इक्वाल है तो चलिए शुरू करते आज के वीडियो भी ना कोई वाक्त कबर और ए वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप गैजुरू चल पर नए है और ऐसे वीडियो आगे भी देखना चाते तो गैजुरू चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल इमाद भूलिएगा मतलब ऑडिजिनाल जो एक्सिनोस 980 उसका लगबख सारी फीचर से होगा पस स्पीड में थोड़ा सा काम होगा इसलिए इस वीडियो में आम ज्यादा तर इंफ्रोमेशन यूज करेंगे एक्सिनोस 980 के दरब से तो एक्सिनोस 880 2020 क्वाटर 2 में लॉंच हुआ है और स्नाप्डागा 765G 2020 क्वाटर 1 में लॉंच हुआ है दोने प्रोसेसर 64-bit उक्ताकोर प्रोसेसर है स्नाप्डागा 765G एक 7-nanometer प्रोसेसर है तो स्नाप्डागा 765G में एक हाई-पर्फोरमेंस कोटेक्स A76 कोर जिसका स्पीड है 2.4 GHz और एक मिदियम पर्फोरमेंस कोटेक्स A76 कोर जिसका स्पीड है 2.2 GHz और शिक्स लोव पर्फोरमेंस कोटेक्स A55 कोर जिसका स्पीड है 1.8 GHz लेकिन Exynos 880 में एकदम latest generation 2 Cortex A77 कोरे जिसका speed है 2.0 GHz और 6 low performance Cortex A55 कोरे जिसका speed है 1.8 GHz अगर दोनों परेसर के RAM सपोर्ट की बाद करें यहाँ पा तुरह सा confusion है यूँके Snapdragon 765G में dual channel LPDDR4X RAM का support है जिसका speed है 213 MHz लेकिन Exynos 880 में dual channel यह फिर quad channel है इसके बार में अभी तक कोई information नहीं है और अगर memory support की बाद करें तो Exynos 880 में EMMC 5.1 और UFS 2.1 दोनों का support होगा लेकि Snapdragon 765G में EMMC 5.1, UFS 2.1 और UFS 3.0 का support होगा अगर दोनों परेसर के camera support की बाद करें तो Exynos 880 में single camera में 108MP पिकसेल और dual camera में 20 plus 20MP का support होगा लेकि Snapdragon 765G में single camera में 192MP और dual camera में 22 plus 22MP का support होगा और अगर दोनों परसेसर के video capture की बात करें तो Exynos 880 में हमें 4K video 120fps में capture कर सकते हैं लेकि Snapdragon 765G में 4K video की इस fps में capture कर सकते हैं कोई information नहीं है और अगर दोनों परसेसर के display support की बात करें तो Exynos 880 में हमें W QHD plus तक का display का support है लेकि Snapdragon 765G में हमें QHD plus तक का display का support है और अगर network support की बात किया जाए तो दोनों ही परसेसर एक 5G परसेसर हैं दोनों ही परसेसर में जो 5G modem वो परसेसर के अंदर ही लगा हुआ है Exynos 880 का 5G में download speed है 3.55 Gbps और 5G में upload speed है 1.38 Gbps और Snapdragon 675 में 5G में download speed है 3.7 Gbps और 5G में upload speed है 1.6 Gbps अब जो main Gs दोनों परसेसर का graphics card के आ है Snapdragon 765G में जो graphics card होए Adreno 620 जिसका frequency है 625 MHz लेकिन Exynos 880 में जो graphics card होए Mali-G76 series का graphics card अब इसके अंदर कितना core है इसके बार में कोई information अवेलेबेल नहीं है लेकिन अगर हम GPU score की बात करे तो Snapdragon 765G graphics card में score करता है 102.2 लेकिन Exynos 880 क्योंकि Exynos 980 का थोड़ा सा downgraded version होगा इसलिए यह उमिद किया जा रहा है कि Exynos 880 का जो overall graphics card score वो 102 से 104 के बीच में होगा मतलब क्या सकते almost Snapdragon 765 जैसा या फिर उससे थोड़ा सा बेटर और गार दोनोर processor के Geekbench score की बात करते तो अब देखी सकते Exynos 880 single core में score करता है 641 और multicore में score करता है 1814 और Snapdragon 765G single core में score करता है 615 और multicore में score करता है 1916 तो आप बढ़ी इस वीडियो के conclusion किये अपने फूरे वीडियो में देख लिया यह जो Exynos 880 processor launch हुआ है मदब launch होने ही वाला है यह दर असल एक बहुत ही बढ़िया mid-range processor बनने वाला है क्योंकि सबसे पहले जो भीबो के smartphone में आएगा उस smartphone का प्राइस होगा मतलब expected price है 25,000 रुपए में वह भी Samsung के तरफ से बढ़िया processor जिसका overall performance snapdragon 765 या फिर उससे थोड़ से बिठर होगा मनदम एक बहुत ही बढ़िया थीप से Samsung के तरफ से होने बाला है तो आज के वीडियो तक उमीदे चोटा सो comparison आपको पस्तना होगा future में आप future में अगर आपया सही और भी comparison देखना चाहते तो मुझे निचे comment करें बताना मैं उसके बड़ वीडियो ज़रूर बनाऊंगा तो मिलते अगली वीडियो पे तब तक stay tuned and always remember think positive be positive thank you